अगला बेटा आपका जो टॉपिक है इसी चैप्टर में वो है thrust And pressure. Thrust क्या होता है और pressure क्या होता है, ठीक है। कई बार आपने बोलते सुना होगा मेरे ऊपर pressure डालने की कोशिश मत करो, ठीक है। या thrust सुना होगा, जेट इंजन्स के बारे में सुना होगा, या एरोप्लेन के बारे में सुना होगा कि एरोप्लेन thrust पैदा करते हैं, या किसी नोजल से बहुत हाई स्पीड से पानी निकलता है वो भी thrust पैदा करता है। तो हम thrust देखेंगे पहले, फिर pressure देखेंगे thrust क्या होता है, ठीक है। Thrust the force, ठीक है, applied on the surface in the direction perpendicular to the surface. यानी कि बेटा thrust का मतलब है ऐसा force, thrust भी एक प्रकार का force है, लेकिन ऐसा force है जो किसी सरफेस के ऊपर परपेंडिकुलरली लग रहा हो, बिल्कुल परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर का मतलब होता है 90 डिग्री का जब एंगल बढ़ता है उसी को परपेंडिकुलर कह दिया जाता है। 90 डिग्री, 90 डिग्री का एंगल बनता है तो उसी को परपेंडिकुलर कहा जाता है। तो ये जो आप लकड़ी का बॉक्स दिख रहा है ये किसी इंसान के द्वारा एक नेल को लकड़ी के अंदर पुश किया जा रहा है 90 डिग्री एंगल से, तो ये जो इंसान के द्वारा जो force लग रहा है इसी force को बोल देते हैं thrust. डेफिनेशन भी लिख रखी है बेटा, the force applied on surface in a direction perpendicular to the surface is called thrust. यानी कि force, thrust is a type of force which, ठीक है, apply on objects in perpendicular direction, उल्टा करके बोल सकते हैं हम, ठीक है। इसकी भी यूनिट क्या होती है, न्यूटन होती है। पीछे हमने नहीं पढ़ा, force हमने डिस्कस नहीं किया, माइंड से स्लिप हो गया। force की भी डेफिनेशन बेटा, force की जो यूनिट होती है वो भी क्या होती है, न्यूटन होती है। न्यूटन में डिनोट किया जाता है force को भी नापने की, जैसे आप वजन को, वेट को केजी में नापते हो, कोई भी लिक्विड होता है उसको लीटर में नापा जाता है, डिस्टेंस को मीटर में, अ, मेजर किया जाता है, उसी प्रकार से जो force होता है उसको न्यूटन में मेजर किया जाता है, न्यूटन में मेजर किया जाता है, ठीक है। तो ये आपका न्यूटन है, न्यूटन में होता है। जो thrust होता है वो भी एक प्रकार का force होता है बेटा, तो उसको भी न्यूटन में ही मेजर किया जाता है। लेकिन thrust force को thrust बढ़ने के लिए उसको 90 डिग्री पे अप्लाई होना पड़ता है, ठीक है। तो किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर आप बिल्कुल परपेंडिकुलरली उसके ऊपर force अप्लाई करोगे तो आप कह सकते हो आपने उसके ऊपर thrust लगाया है, ठीक है। तो मैं अगेन आपको एक बार बता देता हूँ, thrust is a type of force which apply on objects in perpendicular direction, या फिर ये जो लिख रखा है इस हिसाब से बोल सकते हो आप, the force applied on objects, ठीक है, applied on surface in direction perpendicular to the surface. अगर किसी के सरफेस के बिल्कुल परपेंडिकुलर उसके ऊपर अगर आप कोई force लगा दोगे तो इस प्रकार के forces को आप क्या बोलते हो, thrust बोलते हो। तो जो अगला आपका टॉपिक है बेटा वो है pressure. बड़ा इजी इजी चीजें आ रही है। Pressure, ठीक है, pressure का फॉर्मूला पहले देखते हैं, ठीक है। Pressure का जो बेटा फॉर्मूला होता है फिर आपको और अच्छे समझ आएगा। आपने pressure वर्ड बहुत बार सुना होगा। जो pressure का फॉर्मूला था वो होता है force into एरिया भाई, यानी कि कितने एरिया के ऊपर कितना force लग रहा है उसी को pressure कहा जाता है। ठीक है, सबको समझ आएगा। The effect of thrust per unit area is called force, और thrust की जगह आप, सॉरी, is called pressure, और thrust की जगह बेटा आप लिख सकते हो force. Very simple. Thrust की जगह आप लिखना चाहो तो यहाँ पे force भी लिख सकते हो। तो सिंपल सी डेफिनेशन है pressure की, ठीक है। Force पर यूनिट एरिया, कोई पूछे आपसे कि what is force बेटा, तो आप बताओगे force per unit area is called pressure, ठीक है। और जो pressure की यूनिट है ये पास्कल में नापा जाता है। जो इसका सिंबल आपको लिखा मिलता है वो पी ए लिखा मिलता है, तो इसकी यूनिट होती है वो पास्कल होती है, पास्कल बोला जाता है, ठीक है। और वन पास्कल बराबर होता है one newton one metre square. अगर एक स्क्वायर मीटर के, मीटर के एरिए में, ठीक है, अगर इसकी लेंथ वन मीटर है, ब्रेथ वन मीटर है, और इसके ऊपर अगर आप वन न्यूटन का बेटा force लगा देंगे तो इतने force को वन पास्कल या पी ए कहा जाता है। ये सिंपल सा आपका है कि वन न्यूटन वन पास्कल बराबर होता है one newton one metre square, यानी कि जो आपका सिंपल सा एक एरिया है अगर उसका वन मीटर स्क्वायर है एरिया, वन मीटर की लेंथ है, वन मीटर की ब्रेथ है, तो आप कह सकते हो कि इतने एरिया के ऊपर अगर आप एक न्यूटन का force लगा दोगे तो उसी force को वन पास्कल नाम दिया जाएगा। क्लियर हुआ होगा। अगला टॉपिक देखो बेटा, pressure किन किन चीजों के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। कहता है फर्स्ट बताता है डिपेंड करने का मतलब कब pressure बढ़ेगा कब pressure घटेगा, डिपेंड करने का मतलब ये है। तो पहला जो पॉइंट है जिसके ऊपर डिपेंड करता है, फर्स्ट फैक्टर है, वो है आपका force, ठीक है। मोर force मोर pressure. अगर आप किसी चीज़ के ऊपर force बढ़ा देंगे तो सिंपल सी बात है उसके ऊपर अगर आप force बढ़ा रहे हैं तो उसके ऊपर pressure भी ज़्यादा लगेगा, क्योंकि force is directly proportional to the, हम कह सकते हैं force is directly proportional to the pressure. उल्टा लिख दिया हमने, सीधा कर लेते हैं, pressure is directly proportional to the force. तो ऐसे बोल सकते हैं हम कि जो pressure होता है वो सिंपल सा डायरेक्टली प्रोपोर्शनल करता है किसके, pressure के। चलो सीधा लिखते हैं, force is directly proportional to the pressure, यानी कि force pressure के बराबर होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, लगभग लमसम होता है। और दूसरा बताता है area, more area less pressure. अगर आप एरिया बढ़ा दोगे तो आपके द्वारा जो लगाया गया force है वो कम pressure एग्जर्ट करेगा। एग्जाम्पल है, आप एक नेल देखी होगी आपने, ये जो नेल दिख रही है, ठीक है, ये नेल है, इसका आगे की तरफ टिप जो होती है, जहाँ से नुकीली होती है, जहाँ से नुकीली होती है, बिल्कुल शार्प होती है, वहाँ पे एरिया कम होता है। इसलिए आप इसकी, इसको किसी चीज़ के अंदर, अ, धसाने की कोशिश करते हो, डालने की कोशिश करते हो, क्या होता है, ईजिली धस जाती है उसके अंदर, क्योंकि इसके आगे का एरिया क्या है, कम है। और आप इसके ऊपर अगर थोड़ा सा भी force लगाओगे तो उसी वजह से क्या होगा, ये चीज़ों को पेनिट्रेट कर देगी, उनके अंदर धस जाएगी। और लेकिन अगर आप इसको उल्टा कर दो, अगर आप इसको उल्टा कर देते हो तो नीचे की तरफ क्या हो गया, एरिया ज़्यादा, एरिया ज़्यादा हो गया तो यहाँ पे pressure क्या हो गया, लेस, कम हो गया। और ऊपर की तरफ जो है वहाँ पे एरिया क्या है आपका, कम है, तो वहाँ पे pressure क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, क्योंकि force is inverse, sorry pressure is inversely proportional to the area. अभी हमने बेटा फॉर्मूला देखा था, फॉर्मूला था आपका सिंपल सा, pressure is equal to force per unit area, इसी को बोलते थे आपका क्या, pressure. तो यहाँ से सिंपल सा पता चला कि pressure बराबर था force अपॉन एरिया। तो एरिया का विपरीत है, रेसिप्रोकल है, उल्टा है, तो अगर ये विपरीत होगा तो क्या होगा, अगर आप एरिया बढ़ाओगे तो pressure की वैल्यू ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। ये बताता हूँ अभी जो force होता है आपका बेटा, दो चीज़ों pressure होता है जो तो दो चीज़ों पर डिपेंड करता है। पहली आपका कि अगर आप force बढ़ाओगे तो pressure भी बढ़ जाएगा, अगर आप किसी चीज़ को और ज़्यादा force से Push करोगे तो आप उसके ऊपर ज़्यादा force लगा रहे हो, और आप किसी चीज़ का एरिया बढ़ा दोगे तो ऑटोमेटिक pressure क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इसको आगे और एक्सप्लेन करेंगे हम। ये देखो आगे, the same force is produce less pressure if it is act on large area but can produce less pressure if act on small area, ठीक है। कहता है the same forces produce less pressure if act on large area. अगर किसी force को बड़े एरिया के ऊपर लगाया जाता है तो वो कम force एग्जर्ट करता है, और उसी को लेस pressure को अगर स्मॉल एरिया के ऊपर लगाया जाए तो ज़्यादा pressure क्रिएट करेगा, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, एरिया को क्या कर दे रहे हो, घटा दे रहे हो। इसी प्रकार से आपका स्कूल बैग काम करता है। देखो आपके स्कूल बैग ने आपको देखे होंगी, जो भी कंपनियां स्कूल बैग बनाती हैं वो क्या करती हैं, स्कूल की जो स्ट्रिप्स होती है, स्कूल बैग की जो पट्टियां होती हैं जिनको आप अपने बैग के ऊपर क्या करते हो, टक करते हो, उनका जो एरिया होता है वो क्या होता है, ज़्यादा होता है, वो वाइडर होती हैं। उनको वाइडर इसीलिए बनाया जाता है ताकि वो जो बैग के द्वारा जो आपके ऊपर force लगाया जा रहा है नीचे की तरफ, अर्थ की ग्रेविटी जो आपके बैग को अपनी तरफ पुल कर रही है, उसकी वजह से आपके ऊपर कम से कम force लगे, और आपकी जो मसल्स हैं उनके ऊपर अगर कम force लगाना चाहते हो आप तो क्या करोगे, उसका एरिया बढ़ा दोगे। अगर एरिया बढ़ेगा तो उसी वजह से क्या होगा, pressure घट जाएगा, और इसी रीजन के ऊपर लगने वाला pressure क्या होगा, कम होगा। तो जो भी आप नया बैग खरीदने जाते हो मार्केट के अंदर, अगर उसका एरिया स्ट्रिप्स का ज़्यादा है तो वो बैग ज़्यादा कंफर्टेबल होगा आपको। ज़्यादा अगर बैग में ज़्यादा वजन है तो फिर भी आपको इतना ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। अगर लेकिन आप ऐसा बैग खरीदो जिनकी स्ट्रिप्स बहुत क्या है, नैरो है, तो वो क्या करेंगे, थोड़ा सा भी अगर आपके बैग में लोड होगा तो उसी की वजह से क्या होगा, आपको बहुत ज़्यादा पेन महसूस होगा या बहुत ज़्यादा pressure सहन होगा। उसी प्रकार से एक नाइफ काम करता है, ठीक है। नाइफ देखो भाई, कोई भी नाइफ होता है उसको आगे से शार्प बनाया जाता है। शार्प बनाने से क्या होता है, उसके जो एरिया है जहाँ से वो शार्प है, नुकीला है, वहाँ पे उसका जो एरिया है वो क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और आप किसी चीज़ के ऊपर थोड़ा सा भी अगर force लगाते हो उसी वजह से क्या करता है, चीज़ों को कट कर देता है। और नाइफ को अगर उल्टा कर दे दूसरी तरफ क्या बिल्कुल माइनस एरिया बढ़ जाता है। आपने देखा होगा जिस साइड से नाइफ शार्प नहीं होता, अगर उससे हम किसी चीज़ को कट करने की कोशिश करते हैं, मान लो पोटैटो है, पोटैटो को उल्टे तरीके से कट करने की कोशिश करेंगे तो पोटैटो को काट रहे होंगे तो बड़ा force लगाना पड़ेगा हमें, क्योंकि जो नाइफ के आगे का एरिया है वो नाइफ के आगे का एरिया बहुत ज़्यादा है। तो जब हम पोटैटो के ऊपर वो force ऐसे एग्जर्ट करेंगे, लगाएंगे, तो एरिया, बड़े एरिया के ऊपर क्या होगा, force डाइवर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उसी वजह से क्या होगा, जो हम पोटैटो को काटेंगे वो अच्छे से नहीं कटेगा। लेकिन अगर शार्प जो एंड है नाइफ का उसकी तरफ से अगर पोटैटो को हम थोड़ा सा भी force अप्लाई करेंगे तो उसी की वजह से पोटैटो कट जाएगा। क्यों कट गया? क्योंकि जो नाइफ का जो एरिया है शार्प वाला, उसका जो सरफेस है बहुत नैरो है, तो यानी कि वहाँ का एरिया कम है। अगर आप किसी भी चीज़ का एरिया घटा दोगे तो वहाँ पे ऑटोमेटिक pressure बढ़ जाएगा। इस वजह से आपने देखी होंगी जो भी नुकीली चीज़ें होती हैं वो ईजिली चीज़ों को पेनिट्रेट कर देती हैं। क्यों कर देती है पेनिट्रेट? उनके आर पार क्यों गुजर जाती है? इसलिए गुजर जाती है क्योंकि उनका एरिया कम होता है और थोड़े pressure से भी काम चल जाता है, ठीक है। तो उसी प्रकार से आपने देखा होगा sharp knife cuts better than a, ठीक है, blunt knife. So the force of our hand falls over a very small area of object produce large pressure. ये कहता है जो नाइफ होते हैं उनमें जो आपके एक तो नाइफ बिल्कुल न्यू नाइफ है जिसकी जो एज है बिल्कुल शार्प है, नुकीला है, और एक पुराना नाइफ आपके पास जो घिस घिस के क्या हो जाए उसका सरफेस मोटा हो चुका है, ठीक है। तो वो क्या करेगा, वो चीज़ों को अच्छे से नहीं काटता। क्यों नहीं काटता? क्योंकि उसका एरिया ज़्यादा है, और एरिया ज़्यादा होगा तो जो जितना हम force लगाएंगे वो एरिया के ऊपर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। ज़्यादा एरिया में डिवाइड होगा तो वहाँ पे क्या होगा, pressure कम क्रिएट होगा। उसकी वजह से वो जो भी वेजिटेबल्स या किसी चीज़ को हम कट करेंगे वो कटेगी नहीं। लेकिन अगर दूसरी तरफ अगर हम देखें, जो भी आपका नाइफ होता है जो शार्प होता है उससे ईजिली ऑब्जेक्ट कट जाते हैं। क्यों कट जाते हैं? क्योंकि जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनके अंदर जो pressure लगाया जाता है नाइफ के द्वारा वो बहुत छोटे एरिया के ऊपर लगाया जाता है, क्योंकि वो आगे से बिल्कुल शार्प है, और वो बिल्कुल आगे से शार्प है तो चीज़ों को इजीली कट कर देंगे। क्यों कट कर देंगे? क्योंकि उनके द्वारा जो लगाया गया force है वो एक छोटे से एरिया के ऊपर लगाता है। छोटे से एरिया के ऊपर अगर force लगेगा तो pressure बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, रेसिप्रोकल है। तो इसी वजह से एक नाइफ किसी भी ऑब्जेक्ट को कट कर पाता है, ठीक है। तो बेटा ये था आपका topic force and pressure eighth class, जो भी ncert का सिलेबस था हमने डिस्कस कर लिया है। अगर आपके कोई क्वेश्चंस वगैरह क्वेरी वगैरह हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, ठीक है। Thank you all of you. और ये इस चैनल के ऊपर पहली वीडियो थी, आगे आपको वीडियो मिलती रहेंगी टाइम टू टाइम, साइंस से रिलेटेड, फिजिक्स से रिलेटेड। तो मिलते हैं फिर कभी आगे वीडियो में। Thank you all of you.